आज हम लोग आई CSE class 10 के class में तू कोस्चन पर डिसकस करेंगे एक कोस्चन जेनरल फॉर्मुला पर बेस्ट होगा एक कोस्चन सम आफ एंटर्स पर बेस्ट होगा लेकिन आगे बर्दने के पहले मैं एक बात आपको जरूर कहूंगा वीडियो को लाइप जरूर करें और अग यह कोस्चन हो लोग यह कोस्चन नबर वर्ल है इफ अनथ टर्म अफ एंप बी अन अनथ टर्म अफ एंप उसी एपी का M to prove that rth term of the AP is M plus N minus R चलते हैं इसके solve सुम में मान लेते हैं AP का first term A late first term BA and common difference CD BD तो इस AP का Mth term Mth term क्या हो जाएगा therefore Mth term is equal to A plus M minus 1 into D general formula से हम लोग Mth term निखा दिये हैं तेकिन यह जो Mth term है A plus M minus 1 into D यह हमको N दिया हुआ है तो हम लोग लिख सकते हैं therefore N is equal to A plus M minus 1 into D इसको हम लोग इसको हम लोग इसको हम लोग निकालते हैं उसका Nth term जोकि Nth term इसका चूकि N दिया हुआ है इसलिए Nth term is equal to A plus N minus 1 into D लेकिन यह जो Mth term है यह हमको M दिया हुआ है Nth term यह हुआ और वो हमको M equal दिया हुआ है therefore M is equal to A plus N minus 1 into D यह equation number 2 हम लोग लेंगे subtracting 1 from 2 equation 1 को 2 में subtract कर देते हैं तो यह बार हम लोग लिख लेते हैं इसको परिशे 2 लिख लेते हैं M is equal to A plus N minus 1 into D और फिर इसके दीचे में लिख लेते हैं equation 1 N is equal to A plus M minus 1 into D अब इसको subtract करते हैं तो जब इसको subtract करेंगे sign change करते हैं माइनस और इए भी माइन एक कैंसिल हो गया M minus N therefore M minus N equal to यहां से D को में लेने के पार बच जाएगा N minus 1 minus M और minus minus plus 1 into D यहां पर 1 भी कैंसिल हो जाएगा तो हम लोग इसको लिख सकते हैं M minus N is equal to N minus M into D therefore D का value हमको minus 1 आगया क्योंकि दोनों सेम है सिर्फ sign opposite therefore D is equal to M minus N M minus N by N minus M is equal to minus 1 D का value निकलते हैं अब हम लोग किसी भी equation से एक का value निकलते हैं तो equation 1 ही ले लेते हैं from equation 1 equation 1 से क्या निकलता है N is equal to A plus M minus 1 into D N is equal to A plus M minus 1 into D D के जगा पे minus 1 रखेंगे हैं चीक है फिर यह हो जाता है N is equal to A plus minus minus M minus 1 प्रेक्स पे ही रखेंगे therefore A is equal to यह वाला term यहां से यहां तक यह term है इसको इस तरफ ले आएंगे तो plus हो जाएगा यानि कि N plus M minus 1 यह हमारा A का value ने कर गया first term और यहां पर D का value ने कर गया था अब हमको fine करना है और अरत तर्म उसका क्या होगा now Rth term Rth term is equal to A plus R minus 1 into D is equal to A के जड़ा पर यह value रखेंगे तो इसको M plus N minus 1 दिखेंगे M plus N minus 1 plus R minus 1 into D is equal to minus 1 दिया हुआ है to minus 1 is equal to M plus N minus 1 minus R and minus minus plus 1 हम लोग देख रहे हैं कि minus 1 और plus 1 cancel हो सकता है तो हम इसको cancel कर देते हैं बच गया है M plus N minus R और यह कौन सा धर्लो लेकला आरत तर्म तो हम इसको लेक्षाना दे हैं देर्फोर DR is equal to यही प्रूफ करना था चैनल फर्मूला पर पेश्ट यह question है सिर्फ उसको साब्धानी से बनाना है question solve होगा है लेकिन अब जो question है यह question थोड़ा सा difficult है इस question को चादा ध्यान से साब्धानी से लेखो तो इसका options दिया होगा है और यह 4 options में से कोई एक option सही है और फिर हमको यह 4 options में से एक किसी option को चुच करना है और यह question है S1 भी the sum of an AP of N numbers of the terms and S2 the sum of the terms of the three general odd places तो S1 by S2 कम है जो find करना है MCQ है इसको थ्याम से देखिए और अरही चितने भी MCQs है आपके books में other side से भी उसको solve कीजिए क्योंकि यह exam MCQ based ही होने वाले हैं चलते इसके solution में सबसे पहले हमने इसको मान लेंगे जो AP है उसका first term है लेट है फास्ट टर्म है कि भी है कि एंड है को में डिफ्रेंस है भी डी यह मां दिया अब यहां पर पहले हम लोगों कि एपी के स्रीज को लिख लेते हैं क्योंकि ऐसे बनाने में प्रॉब्लेप होगी तो स्रीज हो जाएगा यह फॉस्टर कि एप्लस डी कि एप्लस टूडी कि एप्लस ट्रीडी कि एप्लस फोल्डी और इसी तरह से यह एंड टर्म्स तक है एन एन टर्म्स लेकिन यह एन जो है यह और टर्म्स तो सबसे पहले हम लोग इसका एस वन निकाल लेते हैं एस वन तो हम आसानी सिंदिकाल ही सकते हैं क्योंकि सारे टर्म्स का हम को संप्वाइंट करना है देर्फोर एस वन इस इकल टू एन टर्म से है तो एन बाइट टू इंटू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है एस वन का वैल्यू हम निकाल लिए एक क्रिशन वन मां देते हैं प्रॉब्लम अब है कि एस्टू क्या कहता है तो एस्टू बोलता है एस्टू the sum of the turns of the series in odd places, odd places पर जितना भी turns है उसका sum निकलना है तो odd places वाला हम इसको सर्किल कर देते हैं one फिर यह three one three four five यह five इस तरह से हो जाएगा एक इस सवाल यह उठता है कि यह इसका number of turns कितना होगा यह देखना है तो इसका number of turns होगा number of turns of odd places, odd places is equal to, क्योंकि total terms यहां से यहां तक n दिया होगा है तो odd places वाला जो होगा n plus one by two हो जाएगा n plus one by two इतना turns उसमें होगा अब हम लोग इसका एस तो निकाल लेते हैं, एस तो इसका two n by two, n यहां पर हम यह इस्तमाल करें लिए तो n plus one by two into two तो two इसले लिखे क्योंकि a two यहां है और a divide होता है, into two a, अब a देखते हैं इसका क्या है तो a तो इसका फी a ही होगा और first term a ही है, plus n, n हमारा यह होगा, तो n plus one by two minus one into d, अब d देखेंगे क्या होगा, तो d निकालने के लिए हम लोग इसमें इसको subject कर देते हैं, इसका d हम लोग यहां पर निकाल लेते हैं, d equal to, second term a plus two d है, और first term a है, a plus two d minus a, तो यह a cancel, यह equal to two d, तो इसका जो common difference है, वो two d हो जाएगा, तो हम लोग यहां पर two d लिख लेते हैं, शॉब करते हैं इसको, n plus one by four into two a plus, इसका इसमें लेने हैं, तो यह two n plus one minus two into d, is equal to n plus one by four into two a plus, यहां पर n plus one minus two, यह हो जाएगा, n minus one into, यह two d होगा, क्योंकि यह हम लोग two d मिटा में दें, तो यह two और यह two cancel हो जाएगा, into d पर चलना है, अब हमको यह s2 मिल दिया, और यहां पर हम लोग s1 दिका लेगे थे, therefore, therefore, s1 by s2, is equal to, s1 का भेलू है, n by two, two a plus n minus one into d, n by two into two a plus n minus one into d, यह s1 है, s2 है, n plus one by four by n plus one by four और into two a plus n minus one into d, two a plus n minus one into d, यहां पर यह वाला term cancel हो जाएगा, और यह two one और यह two cancel हो जाएगा, यह वाला two, ऊपर चला जाएगा, तो यह आजाएगा, two n by n plus one, यह option हावाला है, और यह option है, two n, two n by n plus one, यानि की option number c, इसका correct answer है, correct option है, यह question mcq में ही है, लेकिन इतना सा solve करना होता है, कुछ questions mcq में इसे होते हैं, जिसको कि आपको थोड़ा सा solve करना होता है, technical question भी था, अगर आप इस चीज़ को fine करने में, परिसामी में आ जाते हैं, तो फिर यह आपको परिसान ही करता रह जाएगा, ठीक है, उमेद है कि जरूर यह question पसंदाया होगा, अजितना साहिब, जय हिनित, जय भावत।